हेलो दोस्तों, welcome to Sleepy Classes. तो आज हम बात करेंगे किस तरीके से आप अपने Current Affairs कवर कर सकते हैं स्लीपी के जितने भी FREE Initiatives हैं उनकी मदद से, अगर आप Prelims 2022 का अटेम्प्ट यहाँ पर दे रहे हैं। ठीक है जी, अब यहाँ पर दो केसेस हो सकते हैं। पहली बात क्या कि आपका जो जीएस सेक्शन है वो ऑलरेडी आप कवर कर चुके हैं। ठीक है जी, तो अब आप अपने अपडेशंस पढ़ सकते हैं, वहां पर अपने जो स्टैटिक नोट्स उनके साथ लिंकेजेस वहां पर क्रिएट कर सकते हैं, उन्हें अपने नोट्स में अपडेट कर सकते हैं Current Affairs को। अगर आपका जीएस कवर्ड नहीं है तो साइमल्टेनियसली आपको अपना जीएस भी कवर करना जरूरी है। ठीक है जी, 2022 का जो आपका Prelims का एग्जाम रहेगा जून के महीने में कंडक्ट किया जाएगा। तो यहाँ पर अब आपको अगर आपका जीएस अभी तक आपने ढंग से कवर नहीं किया है तो Prelims ओरिएंटेड जो आपकी प्रिपरेशन रहती है, ठीक है जी, कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा अपना रिवीजन करना है, फैक्ट्स बहुत ज़्यादा रिवाइज करने हैं, ठीक है जी, कंसेप्ट्स आपको क्लियर होने ज़रूरी हैं एग्जाम हॉल में एंटर करने से पहले। तो ये जो पूरी प्रोसेस है अब आपको शुरू करनी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपका जीएस सेक्शन वहां पर कवर्ड है तो वहां पर किस तरीके से अब आप कवर कर सकते हैं बाकी के Current Affairs, उसके बारे में भी हम बात करते हैं। कि पहली बात तो अगर आप Prelims 2022 के लिए एग्जाम दे रहे हैं, ठीक है जी, आपने इस साल एग्जाम देना है, तो जनवरी 2021 से जो आपके Current Affairs रहेंगे, रफली 18 मंथ्स के आपके Current Affairs रहेंगे, तो ये तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है ही। जैसे कि हमने पहले भी डिस्कस किया था, आपके अगर आप पीवाईक्यूज उठाएं, पुराने क्वेश्चन पेपर्स उठाएं, तो पहले होता था कि 7 से 8 महीने के Current Affairs सफिशिएंट रहते थे, बट अब UPSC आपके कई बार 2 साल पुराना कोई Current Affair रहता है, उससे रिलेटेड क्वेश्चन भी वहां पर पूछ लेता है। तो यहाँ पर आपको एटलीस्ट 18 मंथ्स तो अपने इंश्योर करने हैं कि इनके जितने भी Current Affairs हैं वो आप कवर करेंगे ही करेंगे। ठीक है जी, अब किस तरीके से करेंगे स्लीपी के इनिशिएटिव से। सबसे पहले हम बात करें प्रीक्योर हमारा एक इनिशिएटिव होता था, फ्री ऑफ कॉस्ट इनिशिएटिव था, तो उसकी कंपाइलेशंस आपको इजीली वहां पर मिल जाएंगी हमारी वेबसाइट पर। ठीक है जी, जनवरी, फरवरी और मार्च की कंपाइलेशंस आप यहां पर जाके देख सकते हैं, जिसमें वीकली बेसिस पर हर एक सब्जेक्ट के आपके Current Affairs वहां पर कवर किए गए हैं। और ये Current Affairs किस तरीके से कवर किए गए हैं कि Prelims ओरिएंटेड तो इंफॉर्मेशन आपको दी ही गई है, साथ के साथ जो मेंस ओरिएंटेड इंफॉर्मेशन रहती है वो भी आपको वहां पर प्रोवाइड की गई है। अब जैसे कि हमने पहले भी बात की थी कि Prelims की तैयारी नहीं करनी है, हमें तैयारी करनी है सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन की। तो सिर्फ यही नहीं कि फैक्ट्स फैक्ट्स पढ़ लिए, किसी भी Current Affairs रिलेटेड और जो कंसेप्चुअल चीज है उसके बारे में आपको पता ही नहीं है। ठीक है जी, तो आपको पूरी इन डेप्थ नॉलेज होना जरूरी है, जो एनालिसिस किया जाता है वो भी इंपॉर्टेंट रहता है। ठीक है जी, किस तरीके से करेंगे अभी वो हम और डिस्कस करते हैं। तो पहली बात तो आपके जनवरी टू मार्च ऑनवर्ड्स जो आपका प्रीक्योर की कंपाइलेशन वेबसाइट पे अवेलेबल है, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप पहली चीज तो वहां से कवर कर लीजिए अपने इन 3 महीनों के Current Affairs. ठीक है जी, फिर बात आती है जो आपका Daily Newspaper Discussion, जो कि मार्च ऑनवर्ड्स आपका ये इनिशिएटिव शुरू किया गया था, जिसमें डेली बेसिस पर आपके Current Affairs वहां पर कवर किए जाते हैं। अब ये इनिशिएटिव सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है आपके लिए कि पहली बात तो जितना भी न्यूज़पेपर का वहां पर हम कह सकते हैं जो एक पूरा इंडियन निष्कर्ष निकलेगा कि जितनी आपकी जो समरी निकलेगी एक न्यूज़पेपर की दिन के, वो आपको रेगुलरली यहाँ पर प्रोवाइड किया गया था। अगर आप पहले से फॉलो कर रहे हैं वेल एंड गुड, बहुत अच्छी बात है, बट अगर आपको लगता है कि अब आपको दोबारा से Current Affairs पूरा एक बार रिवाइज करना है तो ये आपके लिए बहुत ही बड़ा मूल मंत्र रहेगा कि डीएनडी को यहाँ पर आप फॉलो कीजिए, इसकी कंपाइलेशंस देखिए। अब यहाँ पर खास बात क्या है कि यहाँ पर आपको हर एक दिन की वहां पर वर्कशीट दी गई है, ठीक है जी, वर्कशीट प्रोवाइड की गई है जिसमें टॉपिक का नाम आपको दिया गया है, क्या क्या डिस्क्रिप्शन रहेगी वो चीज़ आपको प्रोवाइड की गई है, क्या क्या उसमें अपडेशंस फर्दर आएंगी वो भी आप यहाँ पर अपडेट कर सकते हैं। तो इस वर्कशीट को आप बहुत अच्छे से यहाँ पर यूज कीजिए और इस वर्कशीट को अपने नोट्स में भी कंपाइल कीजिए कि सपोज कोई भी आपको टॉपिक है जिसके बारे में आप स्टैटिक टॉपिक ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, ठीक है जी, अगर हम इंटरनेशनल रिलेशंस के बारे में ही बात करें कि इंडिया इंडोनेशिया के किस तरीके के वहाँ पर रिलेशंस हैं, अब इंडोनेशिया से रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन आई है वहाँ पर न्यूज़ में तो आप उसे अपने नोट्स में वहाँ पर कंपाइल कीजिए कि इंडोनेशिया का जो आपका सेक्शन है उसके अंदर मेंशन कीजिए कि ये नई अपडेशंस यहाँ पर आई थी, और इस तरीके से आप जब फाइनल रिवीजन दें तो आपके पास एक अपडेटेड सेट रहे कि जब आपका एग्जाम है तब तक की जितनी भी अपडेशंस हैं किसी भी पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड तो वहां पर आपके पास वो चीज़ अवेलेबल रहे। तो इस वर्कशीट को बहुत अच्छे से आप यूटिलाइज कर सकते हैं और इस वर्कशीट की भी डाउनलोड लिंक्स सभी उसी कंपाइलेशन में अवेलेबल हैं, आप जाके देख सकते हैं, इजीली आप डाउनलोड कर सकते हैं और अपने वहां पर लेक्चर भी सुनते रहिए और साथ साथ अपनी वर्कशीट को भी वहां पर फिल करते रहिए। तो यहाँ पर क्या रहेगा कि 1.5 स्पीड पर आप अपना लेक्चर सुनते रहिए, आपकी जितनी भी इंपॉर्टेंट रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन है आप वहां पर अपने नोट डाउन कीजिए ताकि आपका एक पूरा सेट यहाँ पर Current Affairs का रेडी हो जाए। और उसके बाद से जो ये जो पूरा इनिशिएटिव है जिसमें अब ये Pre-Mix के माध्यम से आपका कवर किया जा रहा है जनवरी ऑनवर्ड्स, तो इसमें आपके लिए फायदा क्या है कि एक तो आपका न्यूज़पेपर यहां पर कवर हो रहा है, ठीक है जी, डेली बेसिस पर, और साथ के साथ उन न्यूज़ उन जो Current Affairs के टॉपिक्स हैं उनसे किस तरीके के क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं तो वो आपका Pre-Mix के थ्रू यहाँ पर कवर किया जाता है कि न्यूज़पेपर आपका Pre-Mix के थ्रू यहाँ पर कवर किया जा रहा है। दोनों ही जो आपके ऑब्जेक्टिव्स हैं कि प्रैक्टिस भी करनी है और Current Affairs भी कवर करने हैं, तो ये दोनों ही ऑब्जेक्टिव्स आपके यहाँ पर कवर किए जा रहे हैं, जिनकी कंपाइलेशंस भी हमारे प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल है। फ्री ऑफ कॉस्ट जाके आप साइन अप कर सकते हैं और जितनी भी कंपाइलेशंस हैं उन्हें वहाँ वहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं, ठीक है जी। फिर बात आती है एडिटोरियल एनालिसिस की। जैसे हमने बात की कि सिर्फ Prelims ओरिएंटेड हम तैयारी नहीं करेंगे, ठीक है जी, कि हमें सिविल सर्विसेज की पूरी तैयारी करनी है कि जितने भी Current Affairs रहेंगे हमें उस तरीके से कवर करना है कि आपका Prelims as well as mains के सेक्शन दोनों कवर हो जाएं। तो इसमें जो मेंस का पार्ट है, अब वहां पर आपका एडिटोरियल एनालिसिस बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा कि जितने भी पर्सपेक्टिव्स हैं किसी एक पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड, वो सभी चीजें आपको डेली बेसिस पर एडिटोरियल एनालिसिस में प्रोवाइड की जाती हैं।
बहुत ही शॉर्ट एंड क्रिस्प फॉर्मेट में आपको हर एक एडिटोरियल का वहाँ पर समरी प्रोवाइड की जाती है जो कि आपके लिए बेनिफिशियल रहती है। तो जितने भी आप Current Affairs कवर करते रहेंगे साइड बाय साइड उनसे रिलेटेड जितने भी एडिटोरियल्स आपके आ रहे हैं उन्हें भी अपने नोट्स में वहाँ पर कंपाइल करते रहिए ताकि आपकी दोनों ही Prelims भी और मेंस की भी प्रिपरेशन वहाँ पर हो सके। ठीक है जी। फिर बात आती है जो सबसे इंपॉर्टेंट है, टू मिनट सीरीज है, जिसका अब नाम आपका फ्यू मिनट सीरीज यहाँ पर हो चुका है। अब इसमें अगर आप देखें अठारह महीनों की बात करें तो रफली बेसिस पर हर एक सब्जेक्ट से रिलेटेड आपके सिक्सटी प्लस टॉपिक्स यहां पर तैयार हो जाएंगे, जिसमें आपको पूरा टॉपिक वहां पर समझाया गया है, उससे रेलेवेंट जो भी इंफॉर्मेशन है वो आपको यहां पर प्रोवाइड की गई है। और ये आपके दोनों ही जो ऑब्जेक्टिव्स रहते हैं Prelims और मेंस के, दोनों को यहां पर पूरा करने में पूरा सक्षम रहेगा और आपके लिए ये कंपोनेंट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा कि जैसे अगर आप देखें एनवायरनमेंट में अगर आपकी कोई भी नई रिपोर्ट आ रही है या जैसे ई पासपोर्ट का आपका डिस्कस किया गया था क्या है, तो ये सभी चीज़ें आपके Current Affairs में भी रहती हैं और जितने भी टॉपिक्स आपके यहाँ पर चूज किए जाते हैं टू मिनट सीरीज या फ्यू मिनट सीरीज में, वो इसी आधार पर चूज किए जाते हैं कि ये आपके इंपॉर्टेंट भी रहे हैं, न्यूज़ में भी काफ़ी ज़्यादा रहे हैं और साथ के साथ इससे रिलेटेड आपका क्वेश्चन वहां पर बन भी सकता है दोनों ही Prelims as well as mains में। ठीक है जी। तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसकी कंपाइलेशंस भी सारी हमारी वेबसाइट और प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल है, आप जाके दोबारा एक बार रिवाइज कर सकते हैं। सभी जितने भी नोट्स आपको यहाँ पर प्रोवाइड किए जा रहे हैं, जितने भी पीडीएफ्स आपको यहाँ पर प्रोवाइड की जा रही हैं, वो आपके लिए बहुत ही Current Affair अपडेशंस का यहाँ पर काम कर सकते हैं। ठीक है जी। तो एक बेसिक सा आइडिया यहाँ पर आपको क्लियर हो जाएगा कि किस तरीके से आपके Current Affairs यहाँ पर कवर किए जाने हैं और आगे बढ़ते हुए भी जो हमारे Daily Editorial Analysis है और जो आपका Daily Newspaper Discussion की जाती है Pre-Mix के थ्रू, तो ये तो आपके चलते ही रहेंगे जब तक एग्जाम आपका आएगा। तो इसे तो साइड बाय साइड फॉलो करना ही है, डेली बेसिस पे करना ही है, साथ के साथ फ्यू मिनट सीरीज को भी फॉलो करना है। बट जो ऑलरेडी आपका कंटेंट जा चुका है जो कि आपके प्लेटफॉर्म पर अवेलेबल है, आप जाके उसे भी रिवाइज करना शुरू कीजिए। और, और खास बात क्या है कि इसे रिवीजन तो करना ही है, साथ के साथ जो आपके ऑलरेडी एग्जिस्टिंग नोट्स हैं उनमें भी कंपाइल करना उतना ही ये इंपॉर्टेंट है। ठीक है जी। तो I hope यहाँ पर आपको बेसिक सा जो डाउट रहता है काफी एस्पिरेंट्स का, किस तरीके से Current Affairs कवर करें, कितने Current Affairs कवर करें, तो यहाँ पर आपका क्लियर हो गया होगा। स्टिल अगर आपके कोई भी डाउट्स रहें आप हमारे कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए, हम एक डाउट सेशन भी आपके लिए यहाँ पर लेंगे अगर आपके कोई भी Prelims ओरिएंटेड यहाँ पर डाउट्स रहते हैं। ठीक है जी। तो Prelims की ही बात कर रहे हैं तो आपको पता ही है स्लीपी ने क्रैश कोर्सेज भी अपने लॉन्च कर दिए हैं, जिसमें जैसे कि हमने बात की अगर आपका जीएस पोर्शन कंप्लीट नहीं हुआ है, ठीक है जी, आपको इतना कॉन्फिडेंस नहीं है कि जितना आपने जीएस पोर्शन कंप्लीट किया है कि अभी भी कुछ कमी लग रही है, तो एक बार थॉरो रिवीजन के साथ जितने भी आपके लेक्चर्स हैं वो आपको प्रोवाइड किए जाएंगे जीएस क्रैश कोर्स में, ठीक है जी। उसके अलावा अगर हम बात करें कि आपका Current Affairs कंप्लीट नहीं है, ठीक है जी, तो आप उसके लिए क्रैश कोर्स वहां पर परचेज कर सकते हैं। अगर आपको चाहिए कि एक बार पूरा एक थॉरो आपको रिवीजन चाहिए कि पूरे आपके जो अठारह महीनों का जो Current Affairs है किस तरीके से प्रिपेयर करना है, कौन कौन से टॉपिक्स आपके इंपॉर्टेंट है हर एक सब्जेक्ट ओरिएंटेड, तो आपके लिए ये ऑप्शन भी अवेलेबल है। अगर आपके पास इतनी मॉनेटरी हम कह सकते हैं कि आप नहीं खरीद सकते कोर्स, तो आपको ये तो समझा ही जा चुका है कि किस तरीके से आप स्लीपी के ही FREE Initiatives को वहां पर यूज कर सकते हैं, ठीक है जी। उसके अलावा Test Series जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रहता है किसी भी एग्जाम में एंटर करने से पहले, टेस्टिंग तो इंपॉर्टेंट रहती ही है, नंबर ऑफ टेस्ट आपको अटेम्प्ट करने ही है वहां पर, तो वो आपका ऑब्जेक्टिव यहाँ पर क्लियर कर दिया गया है। Current Affairs के साथ भी इसकी एक कंपाइलेशन आपको यहाँ पर एक कोर्स तैयार किया गया है कंपाइल्ड। उसके अलावा जो ब्रह्मास्त्र कोर्स है, कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स, जिसमें आपका जीएस, Current Affairs और Test Series तीनों के तीनों सेगमेंट्स आपके यहाँ पर कवर किए गए हैं। तो बेसिस ऑब्जेक्टिव यहाँ पर क्या है कि आपने न्यू ईयर रेजोल्यूशन यहाँ पर सेट कर लिया है कि जी हाँ मेरे को इस साल Prelims तो निकालना ही है, तो इसके चलते आपका जितना भी कंटेंट रहेगा, रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन जो रहेगी Prelims as well as mains, वो सभी चीज़ें आपको इस पर्टिकुलर कोर्स में along with the Test Series आपको प्रोवाइड की जाएंगी। तो।